Hello everyone, welcome back. तो फिफ्थ अप्रैल की जो शिफ्ट वन हुई थी आज, उसका MemoryBased जो क्वेश्चंस है अपने पास दो तीन वेबसाइट्स पे जो ऑनलाइन मिले, वो अपन एक बार थोड़ा सा देखना चाहते हैं, उनका एनालिसिस करना चाहते हैं। तो फटाफट से फर्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं मैथ्स का, और यहाँ पर आपको dx upon one plus tan x का इंटीग्रेशन करना है जीरो से पाई बाय फोर। तो सबसे बेसिक प्रॉपर्टी लगाएंगे किंग वाली, जीरो से ए में अपन x को a minus x से रिप्लेस कर, कर सकते हैं। तो ये इंटीग्रल i आ जाएगा जीरो से pi by four d x और अपॉन में आ जाएगा one plus tan pi by four minus x. तो ये बन जाएगा आपके पास one minus tan x upon one plus tan x. LCM लेंगे, वन ऐड करेंगे यहाँ पे, तो tan x minus tan x cut जाएगा, नीचे टू आएगा और ऊपर आ जाएगा वन प्लस टेन एक्स। तो अभी आसान हो गया है ना, वन का इंटीग्रेशन हमें पता है एक्स होता है, टेन एक्स का भी एल एन सेक एक्स कर लेंगे, फिर लिमिट लगा लेंगे। तो I think straight forward simple question था। एक और डेफिनेट का क्वेश्चन आया माइनस ए से ए, तो अगर अपन इंटीग्रेशन करना चाहते हैं माइनस ए से ए, तो उसके अंदर अपन क्या करते हैं, उसके अंदर अपन करते हैं जीरो से लेकर के ए, इसके अंदर एफ ऑफ एक्स होता है, एफ ऑफ एक्स क्या है अपने पास two x, one plus sine x, नीचे हमारे पास है one plus cos square x, ये तो f of x. F of minus x आ जाएगा माइनस का two x, one minus sine x, और नीचे अगर अपन देखेंगे इसके केस के अंदर तो नीचे हमारे पास आ जाएगा इसके केस में वन प्लस कॉस स्क्वायर एक्स, तो नीचे भी लिख लेते हैं। अब अगर अपन इनको ऐड करेंगे तो आप देखोगे कि टू एक्स और माइनस टू एक्स कट जाएगा, टू एक्स साइन एक्स वाले पार्ट ऐड हो जाएंगे, तो ये बन जाएगा आपके पास इंटीग्रल जो आई है ये हो जाएगा जीरो से लेकर के पाई, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास four times x sine x और one plus cos square x. अब किंग प्रॉपर्टी लगा देंगे तो ये बन जाएगा आई फोर टाइम जीरो से पाई, यहाँ पर आ जाएगा pi minus x, sine pi minus x sine x ही होता है बेटा, नीचे कॉस में पाई माइनस एक्स का स्क्वायर है तो कॉस स्क्वायर एक्स आएगा। अब इन्हें ऐड कर देंगे, अगर इनको अपन ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू आई और टू आई आ जाएगा बाहर फोर है, है ना, माइनस एक्स साइन एक्स और एक्स साइन एक्स कट जाएंगे तो जीरो से pi pi sine x upon one plus cos square x. अब आप कॉस एक्स को टी लेके ऊपर माइनस डी टी बना सकते हो और ये कॉस जीरो से कॉस पाई हो जाएगा। तो डेफिनेट इंटीग्रेशन के दोनों ही क्वेश्चन थे और दोनों ही डायरेक्टली हो सकते थे, ठीक है, तो प्रॉपर्टी पर किंग पर ही बेस्ड थे। नेक्स्ट हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है यहाँ पे, dy by D, तो पहले लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो dy by d x plus two times y, two जो है अपना पी एक्स हो जाएगा, ये साइन टू एक्स, तो टू का इंटीग्रेशन होता है टू एक्स, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा ई की पावर टू एक्स जो कि y के साथ मल्टीप्लाई होगा, राइट हैंड साइड में आ जाएगा e की power two x sine two x d x.
तो सबसे पहले तो अपन को क्या कर लेना है, टू एक्स को टी ले लेना है, तो डी एक्स आ जाएगा डी टी बाई टू, तो ये हाफ बन जाएगा ई की power t sine t d t. कुछ जनों को आप में इनमें फॉर्मूला भी पता होगा, नहीं पता है तो कोई बात नहीं, इसको आई मानकर आप दो बार इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स करेंगे तो वापस आई आ जाएगा। जैसे ई की पावर टी का integration sine t as it is minus e की पावर टी कॉस टी। अब इसके अंदर अगर अपन यहाँ पे वापस लगाएंगे सेम चीज, तो ये वाला जो पार्ट है ई की पावर टी कॉस टी, इसमें बाय पार्ट लगाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा इसके केस के अंदर ई की पावर टी का integration cos t as it is minus e की पावर टी और कॉस टी का डिफरेंशिएशन आ जाएगा minus minus plus sine t, तो ये वही हो जाएगा जहां से आप पहुंचे थे, तो ये आई आ जाएगा, तो ये माइनस के साथ ब्रैकेट में आ जाएगा ई की power t cos t plus I, तो खुलने पे माइनस आई हो जाएगा जो उधर जाके टू आई हो जाएगा, फिर टू से डिवाइड कर देंगे तो ये इसका इंटीग्रल आ जाएगा। प्लस सी निकालने के लिए y zero three by four है, तो वाई एक्स बराबर पाई बाई एट पे आ जाएगा। तो डायरेक्टली इनडेफिनिट इंटीग्रल का ही है, डिफरेंशियल इक्वेशन का तो कोई खास पार्ट है नहीं इसके अंदर, है ना। नेक्स्ट पे आते हैं अपन, तो इसके केस के अंदर प्रोबेबिलिटी पूछी है इक्वल रूट्स की, तो ये तो आई थिंक टेंथ क्लास के बच्चे करते हैं ना, खाली टाइम में जब है ना बोर हो रहे होते हैं, पढ़ने का मन नहीं होता है, तो वो लोग करते हैं ऐसे सिंपल सिंपल सवाल। तो इसमें बोल रखा है कि प्रोबेबिलिटी बताओ कि इक्वल रूट्स है, मतलब डी बराबर जीरो की प्रोबेबिलिटी, मतलब बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी की प्रोबेबिलिटी। अब ए बी सी इसमें से आएंगे तो ए और बी और सी लेने के तरीके हो गए eight into eight into eight. अब बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी के अपन केसेस बनाएंगे, है ना। केसेस क्या हो सकते हैं, जैसे बी को वन रखने का मतलब नहीं है, टू रखोगे अगर आप बी को तो ए और सी दोनों वन वन होने पड़ेंगे, थ्री रखने का मतलब नहीं है। बी को अगर फोर रखोगे तो सिक्सटीन आ रहा है, फोर से उड़ा देंगे तो ए सी बराबर फोर आ जाएगा, तो इसके केसेस हो जाएंगे four one one four two two, तीन केस यहाँ से आ गए। फिर बी को सिक्स रखोगे तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होता है, फोर से कटेगा तो ए सी नाइन आ जाएगा, तो यहाँ पे नाइन तो नाइन इंटू वन तो ले नहीं सकते, तो एक ही केस होगा थ्री थ्री। फिर आप इसी तरह ए सी को एट रखोगे तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होगा, वो इस फोर से कटेगा तो ए सी सिक्सटीन आ जाएगा। तो यहाँ पर भी आ जाएंगे अपने पास two eight eight two four four, है ना। तो इस तरह से I think total eight cases आएंगे, तो ऊपर एट आ जाएगा और ये कट के वन बाय सिक्सटी फोर आ जाएगा। तो कर सकते थे आई थिंक ये भी अपन hopefully. Next area under the curve है ना, तो बेसिक, बिल्कुल बेसिक आई थिंक सबसे सिंपल इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम उठा के देख लो, वहां मिलेगा शायद आपको ऐसा सिंपल, या शायद वहां भी इतना सिंपल तो नहीं मिलेगा। तो एक अपवर्ड पैराबोला है जीरो और फाइव रूट्स वाला, और एक डाउनवर्ड पैराबोला है जीरो और सेवन रूट्स वाला, और बोल रहा है इसके बीच में एरिया बता दो, तो बता दो ना यार, क्या हो गया, नहीं बता सकते क्या आप? इन दोनों को आप बराबर कर दो, है ना, कर सकते हैं बराबर। Two x square twelve x आएगा, एक एक्स बराबर जीरो पे कट कर रहा है और एक सिक्स पे कट करेगा, तो करना क्या है, मजे करने और क्या, जीरो से सिक्स इंटीग्रेट कर दो, seven x minus x square ऊपर है और नीचे आ जाएगा x square minus five x. तो इसका तो इंटीग्रेशन अब कर सकते हैं ना अपन आगे, प्रेप क्लास में पढ़ा था आपने आई थिंक। तो ये था हमारा एरिया अंडर द कर्व का एक, क्या बोलते हैं, एक रिलीजियस सेरेमनी होती ना कि ये तो प्रथा है, तो ये प्रथा है JEE Mains की, बिना एरिया अंडर द कर्व का क्वेश्चन दिए बिना ये लोग आगे नहीं बढ़ सकते। चार डाइस रोल किए हैं यार अगले सवाल में प्रोबेबिलिटी का D one, D two, D three, D four. Probability बताओ कि सम सिक्सटीन है तो टोटल तो six into six into six into six, तो ये तो पी एंड सी का कद्दू सवाल है। तो इन सब पे जो सम आएगा ना, ये सम आएगा सिक्सटीन के बराबर, पर डायरेक्ट बैगर नहीं लगाओगे। डायरेक्ट बैगर क्यों नहीं लगा सकते बताओ? डायरेक्ट बैगर इसलिए नहीं लगा सकते क्योंकि हर डाइस का आउटकम जो होगा वो वन से सिक्स के बीच में ही होगा, ठीक है। तो फोर डाइस रोल करने पे प्रोबेबिलिटी आनी चाहिए जिसमें सम आना चाहिए सिक्सटीन, तो वही कर रहे हैं। तो वन से सिक्स में क्या हो जाएगा, हम कोफिशिएंट निकालेंगे एक्स की पावर सिक्सटीन का, एक्स की पावर वन, एक्स की पावर टू से एक्स की पावर सिक्स, यही छह पावर अलाउड है इन चारों के अंदर। तो एक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स की पावर फोर अंदर जीपी बन जाएगी वन माइनस एक्स की power six upon one minus x, अलग अलग हो जाएंगे। अब पावर सिक्सटीन निकालनी है तो यार फोर तो ऑलरेडी बाहर है, तो आप इसमें से क्या करोगे, ट्वेल्व निकालोगे। तो इस बाइनोमियल को उतना ही खोलो जितना रिक्वायर्ड है, four C zero minus four C one x की power six plus four C two x की पावर ट्वेल्व, और इन टू में आपके पास है। तो अब आपको एक्स की पावर ट्वेल्व निकालना है तो पहले वन के साथ मल्टीप्लाई करो। अब ट्वेल्व निकालने के लिए ट्वेल्व चीजें अपन बांट देंगे चार बैगर में, ट्वेल्व चीजें चार बैगर में बांटेंगे तो क्या आ जाएगा फिफ्टीन सी थ्री। फिर minus four into six already बाहर है तो सिक्स चीजें चार बैगर में बांट दो, नाइन सी थ्री। फिर प्लस में सिक्स ऑलरेडी बाहर है, ट्वेल्व भी बाहर है, तो जीरो चीजें चार बैगर में बांट दो। तो ये ऐसा कुछ आ रहा है, मैच करता हुआ तो दिख नहीं रहा यार, चलो कैलकुलेट ही कर लेते हैं। फिफ्टीन सी थ्री आपको आता है, मैं भी क्या पूछ रहा हूँ है ना, ये तो आपको डॉजिंग टेबल की तरह याद होगा है ना, मेहनत करी आपने बहुत सारी। तो ये कट हो जाएगा सेवन ऐसा, तो ये बन जाएगा अपने पास नाइन्टी वन इंटू फाइव, तो आई थिंक फोर फिफ्टी फाइव टाइप का कुछ आ रहा है। नाइन सी थ्री अगर निकालेंगे तो नाइन सी थ्री क्या होगा, ये भी आपको याद होगा। तो seven into eight into nine upon six, तो एटी फोर आ रहा है। एटी फोर फोर ज़ा क्या होता है थ्री थर्टी सिक्स, ये तो डॉजिंग टेबल ही हो गया। और लास्ट में प्लस में सिक्स आ रहा है तो ये वन ट्वेंटी फाइव बन गया। अब बच्चे बेचारे कंफ्यूज होते रहते हैं, अरे ये फाइव क्यूब कैसे आया है, बस बेवकूफ बनाना आता है जेई वालों को, सवाल तो अच्छे आजकल देना बंद कर दिए उन्होंने। तो ये सिक्स था, ओहो केसेस ही बना लिए सॉल्यूशन में, भाई ऐसे मत किया करो, डर लग जाता है, क्या कर रहे हो। तो हम तो वही उसी से करेंगे जो हमने पढ़ा है पीएनसी में। नेक्स्ट एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का सवाल है, रेक्टेंगल एबीसीडी के डायमेंशन दे दिए, inscribed in rectangle P Q R S, तो ये पी क्यू आर एस है, और पी क्यू आर एस के अंदर रेक्टेंगल ABCD इंस्क्राइब्ड है ताकि उसके जो वर्टेक्स हैं वो इनकी साइड्स पे हो जाए। तो कुछ ऐसा बनेगा, रेक्टेंगल तो नहीं दिख रहा मेरे को, पर अभी मान लो मेरा दिल रखने के लिए कि एक रेक्टेंगल, और इसकी साइड्स ले लेते हैं, ये टू हो जाएगी, ये फोर हो जाएगी। अब आपको पी क्यू आर एस बाहर वाले का एरिया मैक्सिमाइज करना है, तो सिंपल सा बेसिक तरीका है, एक एंगल को उठा के थीटा पकड़ लो, तो ये 90 है, तो ये लेंथ आ जाएगी फोर कॉस थीटा। अब ये 90 है ये बीच में, तो फिर अब ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, तो 2 कॉस 90 माइनस थीटा लोगे तो 2 साइन थीटा, तो 4 cos theta plus 2 sine theta आ गई लेंथ। ब्रेड्थ के लिए फिर से वही करेंगे, ये 2 साइन थीटा है तो ये 2 कॉस थीटा हो जाएगा क्योंकि ये थीटा है। फिर 90 आ रहा है तो बचा हुआ हिस्सा 90 माइनस थीटा होगा, तो 4 का कंपोनेंट ले लो, 4 कॉस 90 माइनस थीटा, तो लेंथ और ब्रेड्थ आ गई 4 cos theta plus 2 sine theta, 4 sine theta plus 2 cos theta. Area के लिए मल्टीप्लाई करते, तो अगर अपन मल्टीप्लाई कर देंगे इसके केस के अंदर तो ये आ जाएगा 8 cos square plus 8 sine square और प्लस में 20 कॉस थीटा साइन थीटा, जिसको आप 10 का साइन 2 थीटा भी लिख सकते हो। तो ये तो 8 है, मैक्सिमम के लिए ये 10 हो जाएगा 45 डिग्री, तो 8 प्लस 10 आ जाएगा 18। तो एओडी का तो कुछ लगा ही नहीं यार, ट्रिग्नो से ही हो गया तो, है ना। नेक्स्ट पे आते हैं, टू लाइन पास कर रही है टू कॉमा थ्री से पैरेलल टू कोऑर्डिनेट एक्सिस, तो बना लो। टू कॉमा थ्री कैसा होगा, ये 2 है तो ये लाइन होगी x बराबर 2 और ये 3 है, ये वाली लाइन होगी y बराबर 3। अब circle of unit radius touch कर रहा है इनको, है ना, तो और ओरिजिन की तरफ, तो ऐसा बनेगा एक सर्कल। तो ये जो आपका पॉइंट है ना टू कॉमा थ्री, इससे 1 यूनिट x के डायरेक्शन में 1 यूनिट नीचे चले जाओ, सेंटर आ जाएगा बेटा, टच कर रहा है ना दोनों को, तो ये स्क्वायर बन रहा है ये वाला। तो जो सेंटर आएगा ना अपना, ये सेंटर आ जाएगा 1 कॉमा टू रेडियस 1, यानी कि जो आपका सर्कल है इस सर्कल का सेंटर 1 कॉमा टू और रेडियस 1 हो जाएगा। अब पूछ रहा है क्या, 5 कॉमा फाइव का सर्कल से शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, है ना, तो सेकंड थर्ड में क्या करते थे, ये डिस्टेंस निकाल लेंगे 1 कॉमा टू का 5 कॉमा फाइव से, ये आ जाएगा 5, और इसमें से रेडियस अगर हटा दे 1 तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस आ जाएगा 5 माइनस वन फोर के बराबर। ये क्या, ये 30 में से 30, अच्छा 30 तो करने ही नहीं होते, ओहो 25 में से 25 लाने के लिए दिया था क्या ये पेपर, है क्या कर रहे हैं यार, ऐसे कैसा सवाल दे दिया भाई। थोड़ा मतलब यार थोड़ी थोड़ी तो मेहनत करने के लिए बच्चों को मोटिवेट करना चाहिए जेई वालों को। ये क्या कर रहे हैं, ये सेम पी वाई क्यू भी दे देते हैं कि देखो कुछ सवाल तो हम दे देंगे कद्दू, कुछ हम दे देंगे पी वाई क्यू, है ना। अच्छे सवाल देने के लिए आपको जेई एडवांस ही देना पड़ेगा, है ना। एफ वन बराबर वन है तो टी को अगर एक्स रखोगे तो ये जीरो बाई जीरो बन रहा है, ध्यान रहे टी वेरिएबल एक्स नहीं, तो डिफरेंशिएशन टी में करोगे तो two t into f of x as it is minus x square as it is f dash t, नीचे टी का डिफरेंशिएशन वन, एक्स बर्बाद हो गया। अब आप टी को एक्स डाल दो, लिमिट लगा दो, तो two x f x minus x square f dash x, इसकी जो वैल्यू आ जाएगी अपने पास ये वन के बराबर आ जाएगी। तो ये ऐसा है, हालांकि आप इसको x की पावर फोर से दोनों तरफ डिवाइड करके एग्जैक्ट डिफरेंशियल भी बना सकते हो, अदरवाइज आप टू एक्स से पूरे को डिवाइड कर दो, और ये सॉरी माइनस एक्स स्क्वायर से पूरे को डिवाइड कर दो, तो एफ डैश एक्स हो जाएगा d y by d x, minus x square से डिवाइड करोगे अगर आप तो माइनस का two by x into f x होता है वाई और बराबर माइनस वन बाई एक्स। अब यार ये कर लोगे क्या अब linear differential equation, minus two by x का इंटीग्रेशन करेंगे, minus two L N x आएगा, ई के ऊपर ले जाएंगे, एक्स की पावर माइनस टू बाहर आ जाएगी वाई के साथ, फिर राइट साइड में भी इसको मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट करेंगे, प्लस सी निकालने के लिए एफ वन वन दे रखा है। तो यार मतलब शीट में भी इससे अच्छे सवाल होंगे अगर आपने ईमानदारी से लगाई है तो। तो आई थिंक आपको आज मज़ा ही आया होगा, आपको लगा होगा अरे यार क्या सर इतनी मेहनत करवाई आपने मेंस के लिए, सब वेस्ट हो गया, ऐसे पेपर आया। बट कोई नहीं, मेहनत वेस्ट नहीं होती, यहाँ नहीं एडवांस में काम आएगी। डायरेक्ट स्टैंडर्ड रिजल्ट ही दे दिया है ना, थर्टी नाइन तो बाहर ले लो यार, है ना, स्टैंडर्ड रिजल्ट ही दे दिया, या अंदर ही रहने दो थर्टी नाइन। क्या लिखते हैं, लीनियर अपॉन लीनियर होता है साइन कॉस एक्स में, इस थर्टी नाइन साइन एक्स को आपको लिखना है बेटा ए टाइम्स डिनोमिनेटर और प्लस के अंदर अपन यहाँ पे लिख देंगे प्लस में बी टाइम्स डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन, ताकि जब अपन इसको डिवाइड करें तो एक two sine x plus three cos x वाला पार्ट तो कट ही हो जाएगा नीचे, और ये वाला जो पार्ट है इसमें ऊपर टी नीचे डी टी आ जाएगा। ए बी निकालने के लिए क्या करोगे, कोफिशिएंट कंपेयर करोगे, two a minus three b thirty nine आ रहा है और three a plus two b zero आ रहा है, तो अब आपको बेटा यहाँ से ए और बी निकालने हैं, फिर इंटीग्रेशन कर लेना है। तो आई थिंक ये स्ट्रेट फॉरवर्ड है। नेक्स्ट फिर से लिमिट का एकदम आसान सा सवाल, कंटिन्यूस एट जीरो मतलब एफ जीरो की वैल्यू इस लिमिट की वैल्यू के बराबर होगी। तो तीन बार एल एच रूल भी लगा सकते हो, है ना, या फिर सीरीज एक्सपेंशन कर सकते हो। मेरे को यार यहाँ ना डिफरेंशिएशन आसान दिख रहा है, जनरली मैं कभी करता नहीं हूँ तीन बार डिफरेंशिएशन, मैं सीरीज ही लगाता हूँ, एक्स क्यूब तक खोल दूंगा, है ना, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो, एक्स का coefficient zero, constant term zero, ठीक है, वहां से अल्फा बीटा आ जाएंगे, फिर जो एक्स क्यूब का कोफिशिएंट बचेगा ऊपर वो नीचे से डिवाइड होके आंसर देगा। पर पता नहीं मन हो रहा है यार, है ना, डिफरेंशिएशन सिंपल देख के। तो जीरो पे ऑलरेडी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो रखो तो ये भी जीरो, ये भी zero, beta cos three x, वो जीरो पे बीटा हो जाएगा, नीचे जीरो, नॉट डिफाइंड नहीं चाहते ना यार हम, तो बीटा को जीरो होना पड़ेगा। क्या क्वेश्चन बनाया यार, थोड़ा तो दिमाग लगा लेते हैं। फिर इस पे आ जाते हैं, अब फर्स्ट डिफरेंशिएशन करते हैं तो three cos three x plus alpha cos x upon three x square, है ना। फिर से वही बात हो गई यार, ऊपर आएगा जीरो रखने पे थ्री प्लस अल्फा, नीचे जीरो आ रहा है, तो थ्री प्लस अल्फा जीरो करोगे तो अल्फा माइनस थ्री, तो अल्फा हो गया अब आपका माइनस थ्री।
फिर से डिफरेंशिएशन कर दो तो माइनस का nine sine three x plus का three sine x upon six x. अब यार अब आप कर लो, है ना, स्टैंडर्ड लिमिट बन जाएगी दोनों की, जो भी आंसर आएगा है ना वो अपनी वैल्यू हो जाएगी एफ ऑफ जीरो की। तो इन्होंने सीरीज एक्सपेंशन से ट्राई किया हुआ है सॉल्यूशन में, और मेरा मन नहीं था यार सीरीज एक्सपेंशन का, है ना, तो मैंने एल एच लगा दिया तीन बार। इसमें बोल रहा है दो लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट पी है <laughs> उसका डिस्टेंस निकाल लो पी से। क्या कर रहे हो भाई साहब, है बोर्ड का पेपर से इंस्पिरेशन ले लेते। बोर्ड में भी मुझे लगता है इस बार बच्चों ने कहा था सर कुछ कुछ ठीक ठाक आ गए थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे आ गए फिफ्थ अप्रैल की शिफ्ट वन में, ठीक ठाक का ठीक भी नहीं दिख रहा है, क्या मजाक है यार। तो इंटरसेक्शन पॉइंट के लिए क्या करते हैं, चलो एक को लैम्डा एक को म्यू ले लो, क्या आ जाएगा भाई x y z, three lambda plus three two lambda two lambda minus one, ये बराबर होगा किसके, four mu plus seven mu और म्यू माइनस वन। तो अगर इक्वल होना है तो इनकी वैल्यूज क्या होनी चाहिए, यहाँ पे इन सबकी वैल्यूज बराबर होनी चाहिए। अगर ये सारी वैल्यूज साइमल्टेनियसली बराबर हुई तो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा, नहीं तो फिर अपन को क्वेश्चन बोनस करा देंगे। आप घबरा क्यों रहे हो, क्वेश्चन बोनस करा देंगे। तो टू लैम्डा बराबर म्यू आ रहा है वाई कोऑर्डिनेट बराबर करने पे, और टू लैम्डा माइनस वन बराबर म्यू माइनस वन, ये तो सेम ही इक्वेशन है, बेवकूफ बना रहे हैं अपन को, तो इससे घबराओ मत। एक्स वाला सेम कर दो, थ्री लैम्डा प्लस थ्री आ रहा है फोर म्यू प्लस सेवन, तो म्यू की जगह मैं टू लैम्डा रख देता हूँ, है ना। तो यहाँ से आपके पास लैम्डा की वैल्यू, अभी देखो अच्छे क्वेश्चन के नाम पे क्या करना आता है इनको, पेपर लेंदी बनाना आता है, बच्चों को परेशान कैसे करें, चलो ऐसे परेशान कर देते हैं, लैम्डा घटिया दे देते हैं, थोड़ा टाइम उनका लैम्डा पुट करने के अंदर ही चला जाएगा और हमारा टास्क सक्सेसफुल हो जाएगा, है ना। टाइम ही तो वेस्ट कराना है, यही तो चेक करना होता है बच्चों ने कितना पढ़ाई करी वो चेक करने के लिए। माइनस फोर बाय फाइव रख देंगे तो यार अब ऐसा पॉइंट आ रहा है, डिस्टेंस फॉर्मूला अब आप लगा देना यार, मेरा तो मन नहीं इतनी कैलकुलेशन का। पॉइंट एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, सेम ही आ रहा है क्या, हम्म lambda minus four by five. तो ये अब कचरा है तो कचरा है तो बेटा कचरा करना पड़ेगा साफ, क्या करें, है ना, गंदगी हो जाती है क्या करते हैं, साफ करते हैं। तो कभी कभी पेपर में भी आ जाती है ऐसी। तो अगर आपको लगता है ना कि सर कर तो लेंगे, डाउटफुल है अभी होगा या नहीं होगा, जैसे ट्वेल्थ है या थर्टींथ अभी देखेंगे लेंदी, तो मार्क फॉर रिव्यू करके बाद में आ जाया करो, है ना। अगर उसी वक्त कर लेते हो तो अच्छा है, बट मन में डाउट नहीं आना चाहिए। अगर आ रहा है तो जो खो रहे हैं पहले वो कर लिया करो पेपर। तो प्रोबेबिलिटी का सवाल दिख रहा है, टेन आइटम्स में से तीन डिफेक्टिव हैं, X denote number of defective item, पांच आइटम निकाले हैं और कितने डिफेक्टिव हो सकते हैं, तो यार तीन डिफेक्टिव हैं तो या तो जीरो होंगे या वन होंगे या टू होंगे या थ्री होंगे। पूछ रहा है वेरिएंस निकाल लो, वेरिएंस का प्रोबेबिलिटी में क्या फॉर्मूला बताया था, पी आई एक्स आई का स्क्वायर माइनस मीन का स्क्वायर, मीन होता है यहाँ पी आई एक्स आई, तो ये सारे आपके एक्स आई है, मैं इनके लिए पी आई बता देता हूँ। तो जीरो डिफेक्टिव में क्या होगा, सारे के सारे अच्छे आ गए, पाँच निकाले सारे के सारे। एक डिफेक्टिव में क्या होगा, थ्री सी वन से एक डिफेक्टिव, बचे हुए सात में से चार अच्छे, टोटल ये आ गई इसकी प्रोबेबिलिटी। फिर दो डिफेक्टिव, बचे हुए तीन अच्छे, है ना, और नीचे आ जाएगी उसकी प्रोबेबिलिटी। सॉल्यूशन भी गलत बना देते हो क्या, नीचे टेन सी फाइव और तीन तीनों डिफेक्टिव तो three C three seven C two upon ten C five. तो इसको बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, जो अपन ने चैनल पे कोई दो तीन बार पढ़ भी ली है, और क्योंकि आप लोग सिंसियरली वीडियोस फॉलो करते हो तो आई डेफिनेटली बिलीव आपने जरूर देखा होगा। तो ये प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल है, लेंदी है, पूरा एनसीआर खोलकर निकालना पड़ेगा, है ना। इन्होंने फॉर्मूला जो निकाला है वो मीन अलग वाला नहीं निकाला, इन्होंने P I X I minus mean का स्क्वायर लिया है, कोई फर्क नहीं पड़ना बेटा। तो पहले मीन निकालेंगे, P I into X I zero into one by twelve, one into five by twelve, two into five by twelve, three into one by twelve, सबको ऐड करेंगे तो वन पॉइंट फाइव मीन आ जाएगा, उसका स्क्वायर यहाँ हटेगा। फिर P I X I square में one by twelve into zero square, five by twelve into one square, five by twelve into two square, one by twelve into three square, बहुत बोल लिया यार, थक जाता हूँ। इन सबको अपन ऐड कर देंगे तो वो वेरिएंस आ जाएगा। आई होप आपने ये किया हो, क्योंकि बोला था मैंने पहले भी प्रोबेबिलिटी एंड स्टैटिस्टिक्स के वीडियो में कि मिक्स्ड क्वेश्चन आते हैं, है ना। अब देखो क्या है, पहले तो ऐसा होता था कि यार चार शिफ्ट में सवाल चले गए, अब पेपर में कोई नया सवाल नहीं मिल रहा है, चलो कंसेप्ट रिपीट करते हैं। अब नहीं होता ऐसा। अब क्या है, शर्म थोड़ी रही नहीं ना यार दुनिया में। तो अब क्या है, सेम क्वेश्चन जो फोर्थ अप्रैल शिफ्ट टू में आया, डेटा बदल के वही किसमें डाल देते हैं, फिफ्थ अप्रैल शिफ्ट वन में, क्योंकि हमको तो पता चलती नहीं ना ये चीज, हम थोड़ी पेपर खोल के देखते हैं। तो यहाँ पर g of f of x x है, मतलब ये इनवर्स की तरह काम कर रहा है, तो दोनों तरफ डिफरेंशिएशन कर दो, g dash of f of x into f dash x, ये वन आ जाएगा बेटा। तो अब यहाँ पर अपन को जी डैश वन चाहिए या जी वन चाहिए, तो आपको एफ ऑफ एक्स को वन बनाना पड़ेगा जो कि एक्स बराबर जीरो पे होगा। तो एक्स बराबर जीरो रख दो तो g dash one into f dash zero, ये वन आ जाएगा। एफ डैश जीरो कद्दू है, आप यहाँ से निकाल सकते हो आई थिंक। तो g dash one one by three आएगा। कैलकुलेशन देख लेना यार, है ना। जी ऑफ वन का क्या मतलब है, जी ऑफ वन अगर ए है तो एफ इसका इनवर्स है, मतलब एफ ऑफ ए वन होना चाहिए। एफ ऑफ ए अभी तो बात करी थी यार, जीरो पे होता है। <laughs> लो, तो यहाँ पे जी ऑफ वन ही जीरो आ रहा है, मतलब मैं जी डैश वन नहीं भी निकालूँगा तो आंसर जीरो हो जाएगा। अब मेरे को तो क्या यार कभी कभी डाउट होने लग जाता है कि ये MemoryBased सवाल सही भी है कि नहीं है, या ये ऐसे बच्चों ने ही मजे ले लिए टीचर्स के, नहीं आया बता दिया, हम तो बता देते, ठीक है, आप लोग मत करना ऐसा। तो यहाँ पर दो सीरीज है, है ना। ये पहली वाली सीरीज अपन एट्थ क्लास के अंदर पढ़ते थे ना, तो, तो सॉल्व करेंगे, नहीं हुआ तो थोड़ी शर्म भी कर लेंगे अपन, है ना, पर सीख के जाएँगे आज ये कंसेप्ट। तो root two minus root one से रैशनलाइज कर दो बेटा, नीचे टू माइनस वन आएगा, फिर root three minus root two से ऊपर नीचे रैशनलाइज तो नीचे फिर से वन आएगा। चमक रहा है आपको? क्यों मैंने कहा था कि सॉल्व होना चाहिए था आपसे, आपको आता है यार, आप घबरा जाते हो कभी कभी। इसको भी रैशनलाइज कर दो, root hundred minus root ninety nine upon hundred minus ninety nine, denominator same है, ऑल्टरनेट टर्म्स जाते हैं बेटा तब लास्ट और फर्स्ट बचते हैं, तो रूट हंड्रेड बचेगा, और माइनस में रूट वन, तो m की वैल्यू नाइन है। और ये तो आई थिंक मेरे ख्याल से आजकल प्ले ग्रुप में सिखा दिया जाता है। वो एक रिश्तेदार है मेरा, मैंने एडमिशन कराने गया था तो उससे एडमिशन टेस्ट में यही पूछा था, तो कर दिया उसने, जवाब दे दिया। आपको भी आता ही है ना ये कैसे करते हैं। One upon R R plus one का समेशन है। सबसे पहले समेशन में मिसलेनियस सीरीज की शुरुआत ही यहीं से होती है यार। स्प्लिट कर दोगे आप इसको one by R one by R plus one में, ऑल्टरनेट टर्म कटेंगे, one by one minus one by hundred बचेगा नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड। तो अब आप यहाँ पे डिवीजन डिवीजन खेल लेना, है ना। क्या करना है यहाँ पे, नाइन को डिवाइड करना है किससे, नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड से कर दो। और क्या, आंसर क्यों नहीं मैच कर रहा भाई? हम्म, हंड्रेड बाई इलेवन आ रहा है, कुछ डेटा मिसिंग है क्या, या कैलकुलेशन में कुछ गड़बड़ कर दी है मैंने? हम्म, सही तो लग रहा है यार, इनका उल्टा सोल्यूशन गलत लग रहा है। खैर देख लेते हैं। तो नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड सही आया था, और रूट वाले का यार ये क्या है यार, एक, एक, एक बात बताओ, ऐसी मैथ्स पढ़ी क्या आपने? Root hundred minus root one बराबर नाइन्टी नाइन, खतरनाक होती है यार, है ना ये। ऐसी गलत गलत मत मैथ्स मत कर लेना यार। रूट हंड्रेड माइनस वन जो है वो नाइन आ जाएगा, टेन माइनस वन। हो सकता है क्वेश्चन में कुछ मिसिंग हो भी यार, मेमोरी बेस में जल्दबाजी में डालते हैं ये लोग तो हो जाती गलती, कोई नहीं, चलता है इतना। तो कंसेप्ट समझ गए, सवाल समझ गए। तो पंद्रह सोलह सवाल हो गए ना, सिक्सटीन सवाल हो गए, सेवनटीन सवाल है। फाइनली पहली बार कुछ अच्छा देखने को मिला है, तो थोड़ा सा फाइनली थोड़ा लॉजिकल डिस्कशन कर सकते हैं। Mod of two A minus one is less than equal to three times integer part A plus two times fractional part A, तो ए की मिनिमम वैल्यू निकालनी है। अब बेटा अब देखो, अब थोड़ा सा सीरियस हो जाते हैं, तो बहुत मस्ती मजाक हो गया। तो mod of two A minus one, कहाँ गया था भाई, किधर खोल रखा था, ये रहा, less than equal to three times integer part A plus two. Again फिर से रिपीट करूंगा यार, MemoryBased है ना, take it with a pinch of salt. तो अब a greater than equal to half का केस बनेगा अलग, ए लेस देन हाफ का अलग। तो ये बन जाएगा two A minus one, integer part A को बेटा आई लिख रहा हूँ, है ना, और फ्रैक्शनल पार्ट ए को एफ लिख रहा हूँ, और ए को आप लिख सकते हो integer part plus fractional part, तो two I plus two F बन गया लेस देन इक्वल टू। बात समझ रहे हो क्या आप? समझते नहीं हो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो कुछ ऐसा आ रहा है। तो यार ये बेटा टू एफ टू एफ तो आई थिंक कटता हुआ दिख रहा है, ये क्या सवाल आ गया भाई साहब। तो माइनस वन से आई बड़ा आ रहा है, तो आई क्या क्या हो सकता है, minus one, zero, one, two, three, four, जो भी है। फ्रैक्शनल पार्ट में तो रिलेशन ही नहीं मिला कोई यहाँ से। <laughs> ये क्या हुआ, a greater than equal to half है तो आई प्लस एफ है, तो एफ क्लोज जीरो से ओपन वन होता है, तो यहाँ से कहीं से शुरू होगा यार, ये तो ये तो गजब हो गया, गलत तो नहीं सॉल्व कर दिया। कई बार मजाक मजाक में गलतियां हो जाती है, भारी पड़ती गलतियां। तो ए ग्रेटर देन हाफ में, हाँ देखो मैं अकेला गलत नहीं हूँ, देखो इन्होंने भी लिखा है integer part a is greater than equal to minus one, fractional part f कुछ भी हो सकता है, तो a greater than equal to minus one आ रहा है यहाँ से ऐसा। अब इन्होंने ए मिनिमम पॉइंट टू फाइव ले लिया, क्वेश्चन में ए पॉजिटिव बोला नहीं है फिर भी ले लिया। यार क्वेश्चन पूरे लिख लिया करो यार, इतनी क्या जल्दी है, हैं? तो खैर यार अभी अब ए मिन पिन तो मुझे पता नहीं, मैं अभी सवाल को सॉल्व कर लेता हूँ। यही होता है भाई मेमोरी बेस के अंदर, है ना, <laughs> उसी दिन सवाल डालने। ए लेस देन हाफ लेंगे तो साइन चेंज हो जाएगा। फिर से वही बात है यार, थ्री आई लोगे, टू एफ लोगे, ए को लिखोगे आई प्लस एफ, तो two I two F less than equal to आ जाएगा three I plus two F. अब बेटा एफ की वैल्यू निकाल लो तो one minus five I upon four, ये एफ इससे बराबर या इससे बड़ा है, और इससे भी बड़ा होता है वन, ये पता है आई थिंक आप सभी को, है ना। तो यहाँ से अगर सॉल्व करने जाएंगे, है ना, तो अपन इसके केस के अंदर वन माइनस फाइव आई आ जाएगा less than four, minus three से बड़ा आ जाएगा यहाँ पे फाइव आई, तो आई माइनस थ्री बाई फाइव से बड़ा आ रहा है, है ना, माइनस थ्री बाई फाइव से बड़ा होता है जीरो, और जीरो मिनिमम से मिनिमम रखूंगा तो ये पॉइंट टू फाइव भाग जाएगा, जीरो प्लस पॉइंट टू फाइव होगा पॉइंट टू फाइव। तो क्वेश्चन में या तो इनको लिखना चाहिए था कि भाई हम मिनिमम पॉइंट टू फाइव इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ए पॉजिटिव है, पर हम तो नहीं लिखेंगे। तो दोनों केस लेने हैं, तरीका इंपॉर्टेंट है, याद रखना, गड़बड़ हो जाएगी। फिर इस पे आ जाते हैं अब यार, ये भी क्या मेमोरी बेस्ड है ना, तो यहाँ इन्होंने मॉड एक्स दे रखा है, कहीं कहीं जगह पे एक्स ही था। तो तीन अलग अलग केस बनेंगे, जीरो के लिए, माइनस टू के लिए, माइनस वन के लिए, इन्होंने भी बनाए। तो अगर माइनस, अच्छा अब इन्होंने उल्टा सॉल्व किया, अगर जीरो से बड़ा लेंगे तो तीनों ही पॉजिटिव है, तो x into x plus two minus five times x plus one minus one zero, तो इसके दो रूट आएंगे, थ्री प्लस माइनस रूट के अंदर फोर्टी फाइव, नहीं क्या कर रहा हूं मैं, रूट के अंदर थर्टी थ्री बाई टू, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, क्योंकि एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो पॉजिटिव वाला ले लेंगे। नंबर ही पूछा है, ग्राफ भी बना सकते थे पर मेरा मन नहीं है तो मैं अभी केस ले रहा हूँ। फिर माइनस वन से जीरो में जाएंगे बेटा तो मॉड एक्स नेगेटिव खुलेगा माइनस एक्स, बाकी दोनों positive, x plus two x plus one. उससे भी फिर इन्होंने क्वाड्रेटिक बना दी है यहाँ पे, ये वाली, इस क्वाड्रेटिक के दो रूट आ रहे हैं माइनस सिक्स माइनस वन, लेकिन इसमें एक ही आ रहा है तो एक रूट ये और हो गया। फिर माइनस वन से अगर अपन माइनस टू के बीच में, माइनस टू से माइनस वन में सिर्फ एक्स प्लस टू पॉजिटिव है, एक्स खुलेगा minus x, x plus one खुलेगा माइनस एक्स माइनस वन, उससे जो क्वाड्रेटिक के दोनों रूट्स आ रहे हैं बेटा वो अपने इसके अंदर नहीं है तो दोनों रिजेक्ट हो गए। Finally less than minus two पे एक्स खुलेगा minus x, x plus one, x plus two भी नेगेटिव होके खुलेंगे, इसके दो रूट्स आएंगे minus seven plus minus root thirty three by two, तो माइनस टू से छोटा एक ही होगा, minus seven minus root thirty three by two वाला दूसरा बड़ा होगा, तो टोटल तीन रूट्स आएंगे। मॉड है, केसेस लेंगे, चार केसेस बनेंगे, सॉल्व करना है, कमेंट में बताना है हुआ नहीं हुआ। और कोनिक्स में टेंजेंट नॉर्मल मेंस में देना बंद कर दिया, है ना, काम की चीजें नहीं देते अपन, है ना, तो ये रूल है अपना। Two x plus three y बराबर k is a curve which intersects x axis at A and B, तो एक्स एक्सिस को ए पे, वाई एक्सिस को बी पे, तो वाई जीरो करो k by two comma zero और एक्स जीरो करोगे तो zero comma k by three. अब डायमेट्रिक फॉर्म लगा देंगे बेटा, x minus x one, x minus x two, y minus y one, y minus y two, तो I think ऐसा कुछ आ जाएगा। और इसकी इक्वेशन भी दे दी <laughs> क्या करवा रहे हो भाई, थोड़ा थोड़ा दिमाग लगवा लो, है ना। एक दो क्वेश्चन अच्छे थे नो डाउट, बट मजा नहीं आया। तो माइनस के बाई टू को माइनस थ्री के बराबर या माइनस के बाई थ्री को माइनस टू रखोगे, दोनों ही केस में के सिक्स आ जाएगा, तो के सिक्स हो गया। अब लेटस रेक्टम पूछ रहे हैं x square plus nine y square बराबर सिक्स स्क्वायर की, तो ये निकाल लोगे ना यार आप, तो ये निकाल लेना, मुझे पता है आपको आता है। तो ये 18 क्वेश्चंस मुझे यहाँ से मिले, एक दो पीडीएफ और हैं यार, है ना, तो ये वाला I think दूसरी साइड पे था, नाम नहीं बोलूंगा कहाँ था, आप खुद समझदार हो। तो ये दोनों अपन ने कर लिए हैं, ये भी कर लिया है, ये भी कर लिया है। अब यार ये मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि ये memory based 4 april shift 2 में था, तो अभी एक्चुअली आया है या इन्होंने कवर करने के लिए डाल दिया मुझे भी नहीं पता। और ये 1 जैसा दिख रहा है, पता नहीं क्या है, कुछ क्वेश्चन है इसमें ऐसे इनकम्प्लीट से ही। तो लेंथ ऑफ फोकल कॉर्ड हमने पढ़ी थी A T plus one by T का, नहीं यार ये लास्ट टाइम ही आया था, ये आज का सवाल नहीं है। आपको अगर ये सवाल देखना है बेटा तो आप पीछे चले जाओ, जो फोर्थ अप्रैल शिफ्ट 2 का है ना, तो पूरा प्लेलिस्ट में मिल ही जाएगा, JEE Mains के सारे सॉल्व पेपर मिल जाएंगे, उसमें देख लेना। तो अभी मैं दोबारा डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, लास्ट वाला देखो आप, किसी बहाने आप वो वीडियो भी देखोगे, देखते ही नहीं हो वरना फॉरवर्ड कर करके काम की चीजें बताता हूँ, सुनना है नहीं आपको। नेक्स्ट पे आते हैं, रिपीटेड रूट वाला भी हो चुका है, है ना, 16 सम एरिया। अब ये देखो, अब ये कांस्टेंट टर्म पूछा, अब यार जूम कितना जूम करूं मैं बताओ, कितना जूम, इतना जूम करूं दिखेगा? मुझे तो नहीं दिख रहा यार, चश्मा है फिर भी नहीं दिख रहा। अब यहाँ क्या है भाई, प्लस है माइनस है क्या है, कुछ तो लिख दो। तो उतना ही बोल देता हूँ कि बाइनोमियल का आया है, कांस्टेंट टर्म कभी अगर ऐसा आ जाए तो क्या है प्लस माइनस मुझे तो पता नहीं, आप उसके केस के अंदर इनको अलग अलग करके हर एक में कांस्टेंट टर्म निकाल दो। कांस्टेंट टर्म का मतलब होता है एक्स की पावर 0, तो हर एक के अंदर अपन सेपरेटली क्या कर लेंगे, एक्स की पावर 0 वाला पार्ट निकाल लेंगे, प्लस माइनस अभी पता नहीं है तो ऐसे ही चलने देते हैं। तो इसमें पहले वाले के अंदर जनरल टर्म लिख के एक्स की पावर 0 निकालोगे, इसमें एक्स ऑलरेडी बाहर है तो इसमें से वन बाय एक्स निकाल के 2 से मल्टीप्लाई, इसमें एक्स स्क्वायर बाहर है तो कट करने के लिए बचे हुए में से वन बाय एक्स स्क्वायर निकाल के 3 से मल्टीप्लाई। तो अगर ये एक्चुअली सवाल आया है तो बाइनोमियल का, ठीक है। अगला एरिया अंडर द कर्व है, कर चुके हैं।
लीनियर डिफरेंशियल हो गया। अब देखो वहाँ G one G dash one था, यहाँ देखो G seven G dash seven, क्या वैरायटी मिलती है, सेम क्वेश्चन के अलग अलग वर्जन है ना। ये देखो ये फिर incomplete solution at four cos theta minus three sine theta बराबर कद्दू, कुछ नहीं लिखा हुआ। तो यार देखो मुझे भी नहीं पता है, है ना, कॉस थीटा पूछ रहे हैं तो दो तरीके होते हैं, क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। एक तरीका होता है root A square plus B square से दोनों तरफ डिवाइड कर लो, तो ये बन जाएगा फोर बाय फाइव को कॉस अल्फा ले लो, थ्री बाय फाइव हो गया साइन अल्फा, तो कॉस थीटा माइनस अल्फा आ जाएगा के बाय फाइव, तो थीटा आ जाएगा आपके पास cos inverse K by five plus alpha. बेटा अब इसको उठाओ और उठा के यहाँ पे पटक दो, के राइट साइड है नहीं, होता तो आपको पता होता, cos alpha four by five sine alpha three by five पता है, तो कॉस थीटा डायरेक्टली निकाल सकते हैं। नहीं तो दूसरा तरीका होता है हाफ एंगल से टेन थीटा बाई टू में बदल के टेन थीटा बाई टू निकालो, उससे कॉस थीटा निकालो, वो हो सकता है थोड़ा रूट वगैरह में प्रॉब्लम कर दे। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाला था, एक यहाँ इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का दिख रहा है कुछ, तो पता नहीं क्या है। Check if f is increasing f dash is decreasing, पता नहीं क्या है, चेक कर लेते हैं भाई, डिफरेंशिएशन करना आता है यार आपको, है ना, तो डिफरेंशिएशन कर लो पहले जरा। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर पूछ रहा है इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग क्या है जरा बताएंगे। तो जीरो से पाई बाई टू के अंदर अगर आप इसको निकालेंगे तो ये वन से वन प्लस पाई आएगा, टू बाई पाई से मल्टीप्लाई कर लेंगे, कॉस एक्स पॉजिटिव है तो कुछ भी लोगे थ्री से छोटा रहेगा, इसलिए ये पॉजिटिव आएगा इंक्रीजिंग। पुट करके आप देख सकते हैं, समझदार बच्चे हैं आप। Second differentiation f double dash जो है वो एफ डैश का नेचर बताएगा, तो इसका माइनस साइन एक्स है और इसका minus two by pi into two है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों नेगेटिव है, तो f increasing f dash decreasing. तो एओडी के थोड़े से सवाल देखने को मिल रहे हैं इस बार, जो पिछले कुछ टाइम से नहीं मिल रहे थे। एक और पीडीएफ है यार, थोड़ी सी ब्लर है, कोई नया सवाल मिलता है तो एक सेकंड देख लेते हैं, इतनी मेहनत करी है तो। इधर तो कुछ मिला नहीं है अभी तक, वही सेम सवाल चल रहे हैं। ये देखो ये वही सवाल है जो मैं आपको बोल रहा था, वन वाला। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने इस बात का फायदा उठाया कि भाई sine theta cos theta positive है और वन इधर लेकर स्क्वायरिंग कर दी, उधर थ्री साइन थीटा का जो स्क्वायर था उसको one minus cos square theta लेके क्वाड्रेटिक बना दी। तो दो रूट्स आए, पर अब आपका स्क्वायरिंग पे एक्स्ट्रा रूट आते, तो जीरो से पाई बाय फोर में जो होगा कॉस थीटा होता है वन से वन बाय रूट टू, वही वाला रूट इन्होंने लिया। तो ये भी अच्छी ट्रिक है, पर वही है स्क्वायरिंग करते हैं तो थोड़ा सा अपन को इसके केस के अंदर केयरफुल रहना पड़ता है, वरना हमसे गड़बड़ होने के चांसेस हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा ये एक डिटर्मिनेंट का नया मिल गया। कितने क्वेश्चन बताता हूँ यार आपको, है ना, कमेंट भी नहीं करते हो आप, दो तीन कमेंट आते हैं, देख लिया करो यार थोड़ा सा। डिटर्मिनेंट ए टू है, डिटर्मिनेंट बी थ्री है, अब यार ब्लर है इतना दिख भी नहीं रहा मेरे को, तो सब अलग अलग हो जाएंगे, डिटर्मिनेंट ए अलग, ए ट्रांसपोज अलग, ए और ए ट्रांसपोज दोनों का डिटर्मिनेंट टू ही होगा। Adjoint of two A inverse, तो एडजॉइंट में आता है इसकी पावर एन माइनस वन, तो इधर टू बाहर आएगा तो टू की पावर के, के ऑर्डर हो जाएगा। डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स होता है वन अपॉन डिटर्मिनेंट ए, पूरे पे स्क्वायर है तो ये भी आ जाएगा कद्दू। Adjoint of A B inverse का डिटर्मिनेंट चाहिए तो ए बी इनवर्स की पावर भी एन माइनस वन आ जाएगी, है ना। ए बी पे पूरे पे इनवर्स लगा हुआ तो ये हो जाएगा one upon determinant of A B और उसका होल स्क्वायर, तो ये भी आपको आता है। फिर एडजॉइंट ऑफ फोर बी करोगे तो डिटर, अरे लेंदी करते जा रहे हो भाई, क्या कर रहे हो, रुक जाओ यार। फोर बी की पावर थ्री माइनस वन, अब फोर बार आएगा, स्केलर बार आता है तो फोर की power three into determinant B, दोनों दे रखे हैं क्वेश्चन में, स्क्वायर हो जाएगा। लास्ट में एक और ए और ए ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट है। तो करते जाओ बेटा, करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, थोड़ा तो मेहनत करनी पड़ेगी, टफ नहीं देंगे तो लेंदी देंगे। फिर एंगल बिटवीन वेक्टर्स पूछा है, two Q plus two P और two Q minus two P, और कुछ कुछ इंफॉर्मेशन ही नहीं दी है, पता नहीं यूनिट वेक्टर है क्या है, डॉट क्रॉस क्या है, कुछ नहीं दे रखा। तो ठीक है, बस इतना बोल देता हूँ, वेक्टर का कोई सवाल आया है, बाकी सारे सवाल तो वही हैं जो अपन ने अभी तक देखे। एरिया बाउंडेड वाला भी अपन ने देख लिया था। टर्म इंडिपेंडेंट में यहाँ साइन दे रखा है, अगर आप लोग घर पे सॉल्व कर रहे हो तो साइन छाप लो यहाँ से, one minus x plus two x square और three x square plus one by x cube की पावर नाइन, इसमें टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स चाहिए। आंसर अगर चाहिए फाइनल तो ट्वेंटी एट आ रहा है। फिर अब ये लाइंस का कोई अलग ही क्वेश्चन है, वहाँ इंटरसेक्शन था या कुछ और है, पता नहीं, दोनों है भी नहीं। बोल रहा है lines are perpendicular then find the value of this. तो परपेंडिकुलर है तो पहले यहाँ से टू नीचे भेजो, तो ये four lambda plus one by two, इधर से माइनस वन नीचे भेजो, ऊपर एक्स वाई जेड का कोफिशिएंट वन होना चाहिए, यहाँ से भी माइनस टू नीचे भेजेंगे बेटा, और ये तो ऐसे ही है, तो इनके डायरेक्शन रेशियो आ जाएंगे three two lambda plus one by two minus one और थ्री म्यू टू सेवन, इनका डॉट जीरो कर देंगे तो यही आ जाएगा जो पूछा है। तो यार मतलब मेरे को एज अ टीचर सॉल्व करते हुए शर्म आ रही है कि यार हम क्या पढ़ा रहे हैं क्लास में और क्या पूछ रहे हो। अब memory based है, मुझे नहीं पता बचे हुए चार पांच सवाल कैसे थे, बट इसको देख के तो यार बहुत पॉजिटिव फीलिंग नहीं है वहाँ, मतलब मजा आ रहा है करने में, पर क्यों आ रहा है आपको भी पता है, इतना आसान है। तो ये वाले सारे आई थिंक रिपीटेड ही हैं, अपन कर चुके हैं। ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाला भी जस्ट करके आए थे। ये सिस्टम ऑफ इक्वेशंस, हाँ यही एक मिसिंग था। इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस है, तो delta, delta one, delta two, delta three सब जीरो होंगे, तो पहले डेल्टा जीरो कर दो, तो सारे एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट का डिटर्मिनेंट कर देंगे जीरो, बोर्ड से आसान सवाल। और फिर एक डेल्टा वन जीरो कर दो, तो उसमें फर्स्ट कॉलम की जगह माइनस फाइव थ्री म्यू आ जाएगा। अच्छा लैम्डा आप ऊपर से ऑलरेडी निकाल ही लोगे, उसको यहाँ पुट कर देना, सारे डेल्टा जीरो भी मत करो। अगर अपने ये डेल्टा डेल्टा वन जीरो करने पे इनफाइनाइट नहीं आता तो बोनस करवा देंगे। फिर एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल पूछा, आई थिंक सारे थर्टी क्वेश्चन ही हो गए बेटा आज। तो क्वाड्रिलेटरल का एरिया सिंपल होता है, ये होता है half D one cross D two. तो आप डायगोनल निकालो, ए सी निकालो, बी डी निकालो, ए सी वेक्टर बी डी वेक्टर बनाओ, half A C cross B D से एरिया आ जाएगा।
थर्टी से ज्यादा हो गए यार, ऐसा लग रहा है। <laughs> गिनना तो एक बार वीडियो देखी एंड तक तो गिन के कमेंट में बताना भाई, है ना, कितने क्वेश्चन हुए। वो ओरिजिन है OP O Q R two perpendicular line forming isosceles triangle with P Q. तो कोऑर्डिनेट का क्वेश्चन आ गया बेटा, three x plus four y बराबर ट्वेल्व है और आइसोसेलेस ट्राइंगल बना रहे हैं ओरिजिन से, राइट एंगल वो भी है ना। तो कर लेते थोड़ा ये मजाक भी ये लोग कभी कभी। ये नाइन्टी है, ये फोर्टी फाइव है, ये फोर्टी फाइव है, है ना। आपको OP square O Q square P Q square मतलब सारी साइड के स्क्वायर का सम निकालना है। तो क्यों निकाल रहे हो भाई मेरे, क्या करोगे? आइसोसेलेस है ना, जीरो जीरो से ये डिस्टेंस निकाल लो, जीरो जीरो से इसकी डिस्टेंस आएगी ट्वेल्व बाई फाइव। अब आइसोसेलेस है तो ये परपेंडिकुलर इसको बाइसेक्ट भी करेगा और ये दोनों ऑलरेडी बराबर थे फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव, तो कॉन्ग्रुएंट भी हो जाएंगे यार। बताओ, हैं, हंस लेते हैं थोड़ा सा, हा हा। ये ट्वेल्व बाई फाइव है तो हाइपोटेनस का आधा भी ट्वेल्व बाई फाइव, ये भी ट्वेल्व बाई फाइव, तो हाइपोटेनस हो गया चौबीस बटा पांच। और ये दोनों जो होंगे है ना, ये क्या हो जाएंगे twenty four by five cos forty five, twenty four by five sine forty five. तो यहाँ से इनकी भी लेंथ आ जाएगी twenty four by five root two दोनों की, और एक की twenty four by five square करके ऐड कर देंगे। तो यार बस आज के लिए इतना ही है, काफी हो गया है। कुछ बातें बता दूं बेटा, नए हो तो सब्सक्राइब करें, मेरी गारंटी है जब एडवांस देंगे तब तक आपको फायदा और इंप्रूवमेंट दिखेगा आपके मैथ्स के अंदर, क्योंकि हंड्रेड डेज की हम जेईई एडवांस की प्रिपरेशन की सीरीज जो है वो फॉलो कर रहे हैं, जिसमें हम अच्छे सवाल कर रहे हैं। तो आप अपने घर पे विकास गुप्ता जेईई एडवांस के पीवाईक्यू और मॉक टेस्ट पेपर लगाने के साथ दिन के दस सवाल मेरे साथ कर लो, तो इसमें आपकी मैथ्स पूरी हो जाएगी अगले पचास दिन के लिए। मेंस के पेपर साथ साथ सॉल्व करूंगा मैं, नाइन्थ ट्वेल्थ जब तक भी मेंस है तो डिस्कशन करेंगे। कमेंट्स में आप बताओ, कुछ बात आप करो, कुछ बात मैं करूंगा। फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करना है जो करना है करो यार। कभी से अटके पड़े हैं टू थाउजेंड पे, फटाफट थ्री थाउजेंड पहुंचते हैं। कल मिलते हैं बाकी पेपर्स के साथ, और शिफ्ट टू का बाकी है, कल सुबह डालूंगा फिफ्थ अप्रैल शिफ्ट टू, है ना, सिक्स शुरू होने से पहले फिफ्थ डाल दूंगा। और नेक्स्ट आपको पहले भी बोला था, कल क्लास इलेवेंथ के टॉपिक्स का डे फोर्टी नाइन जेईई एडवांस की सीरीज में बहुत अच्छा रहेगा, तो जरूर देखें। And good night everyone.